क्वान टैलेंट मैनेजमेंट एजेंसी अब एनसीबी के रडार पर है, जहां पहले ही क्वान के हाई ऑफिशियल जैसे करिश्मा प्रकाश, जो कि टैलेंट मैनेजर है, दीपिका पादुकोण के उनके साथ ड्रग चैट सामने आते ही उन्हें भेजा गया समन। वहीं दूसरी ओर जया साहा, जिसको लेकर ये बात सामने आ रही है कि वो एक्टर्स को ड्रग सप्लाई करती है। साथ ही बता दें, ये वही जया साहा है जिसने कि सुशांत को रिया से मिलवाया था पार्टी के दौरान, और जया और रिया के बीच भी ऐसे ड्रग चैट पहले ही सामने आ चुके हैं, जिस वजह से उन्हें भी समन भेजा गया। और सबसे बड़ी बात ये कि क्वान कंपनी के सीईओ ध्रुव को भी भेजा गया समन। वहीं ये भी डिस्क्लोज हुआ था कि सुशांत के अकाउंट से इस क्वान कंपनी में ही 33 लैक्स गए थे और उसमें से कुछ अमाउंट ट्रांसफर हुए थे रिया चक्रवर्ती को, जिसे साफ पता चलता है कि सीबीआई के साथ साथ एनसीबी भी उस एंगल से देख रही है रिया चक्रवर्ती और सुशांत के इस केस को।